हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का YouTube Mom के ट्यूसडे स्पेशल एपिसोड में। आज हम बात करने वाले हैं उन महिलाओं के बारे में जिनकी डिलीवरी सिजेरियन सेक्शन से होती है। तो सिजेरियन का भय भी बहुत लोगों में होता है, लेकिन आज के समय में हर तीसरी डिलीवरी सिजेरियन ही हो रही है। ऐसे में सिजेरियन के बाद खुद की केयर कैसे करें? कई बार छोटी-छोटी गलतियां आपके लिए बहुत भारी पड़ जाती हैं और रिकवरी में बहुत टाइम लगता है, छोटा बेबी होता है आपके पास और डिप्रेस्ड आप होती चली जाती हैं। कैसे निजात पाएं? पहले से सीख लीजिए कि अपनी केयर कैसे करनी है, प्रिपेयर रहें। क्या पता डिलीवरी के समय कुछ ऐसी परिस्थितियां हों कि आपको भी इस फेज से पास आउट होना पड़े, तो आपके पास इंफॉर्मेशन रहने से आप परेशान नहीं होंगी, आपको हैंडलिंग आती होगी। सबसे पहले बात आती है कि अगर डिलीवरी सिजेरियन है तो स्टिचेस लगे हैं, तो सबसे पहले एक हफ्ते में, दस दिन में जिस तरह के स्टिचेस लगे हैं आपकी पट्टी हटेगी, डॉक्टर स्टिचेस देखेंगी, अगर स्टिचेस अच्छे हैं तो उसके बाद आपको पट्टी नहीं लगाई जाएगी। उसके बाद आप उसको कोशिश करें कि वहाँ पे पसीना या गीलापन ना रहे, वो ड्राई रहे। और कई बार कुछ ऑइंटमेंट, कोई पाउडर आपको दिया जाता है, उसको टाइमली वहाँ पर अप्लाई करें ताकि इन्फेक्शन से बचें। और स्टिचेस की केयर के लिए आपको कुछ टैबलेट्स दी जाती हैं जो कि एंटीबायोटिक होती हैं, तो उनको आप रेगुलर लें, स्टिचेस की पूरी केयर करें जिससे कि स्टिचेस हील हो जाएं और उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं आए। किसी तरह का सूजन, रेडनेस या डिस्चार्ज, अगर पानी जैसा भी अगर आपको डिस्चार्ज लगता है तो इमीडिएटली डॉक्टर से कांटेक्ट करें, क्योंकि कंडीशन अगर ख़राब हो जाए तब संभालना भी मुश्किल हो जाता है। जितना जल्दी आप डॉक्टर से बात करेंगे, डिस्कस करेंगे, चीज़ें आसानी से हैंडल हो पाएंगी। सिजेरियन होने के बाद माओ को बच्चे को फीड कराने में, ब्रेस्ट फीड कराने में भी प्रॉब्लम आती है और कई बार डाइट में जो चेंजेस आ जाते हैं उसकी वजह से ब्रेस्ट मिल्क अच्छे से नहीं बनता। कई माओ को ब्रेस्ट मिल्क बन भी रहा है लेकिन वो पिला नहीं पा रही, इसलिए ब्रेस्ट में लंप बन जाते हैं। तो ऐसे में क्या करें, तो अगर आपका बच्चा अगर नहीं पी पा रहा है ठीक से, क्योंकि न्यू बॉर्न है, धीरे धीरे सीखेगा वो, एक महीना लगेगा उसको अच्छे से सीखने में, फीडिंग लेने में, तो ऐसे में आप ब्रेस्ट पंप का यूज़ कीजिए। और एक्स्ट्रा मिल्क अगर बच जा रहा है तो लंप बनने से बचने के लिए आप पंप करके निकाल लीजिए और बॉटल से बच्चे को फीड दे सकते हैं, क्योंकि बच्चा थक जाता है, अच्छे से सक नहीं कर पाता शुरू में, पर अगर लम्प्स बनेंगे तो आपको पेन बढ़ेगा। तो ऐसे में बच्चा फीड कर ले, उसके बाद एक्स्ट्रा जो मिल्क है उसको आप पंप करके निकालें और बच्चे को बॉटल से दे सकते हैं, वो कोई भी पिला सकता है, तो आपको भी आराम मिल जाएगा। तो ब्रेस्ट फीडिंग का नॉलेज आपको शुरू से होना चाहिए। ब्रेस्ट फीड से रिगार्डिंग मेरा बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है जिसको बहुत ज़्यादा लाखों लोगों ने सराहा है, पसंद किया है, उसको यहाँ दिए गए आई बटन की लिंक से आप देख सकते हैं। जब तक आपके स्टिचेस ठीक नहीं हो जाते, हॉस्पिटल में आपकी डॉक्टर, डाइटिशियन आपको स्पेशल डाइट सजेस्ट करती हैं, जिससे कि मिल्क प्रोडक्शन बढ़ता है, आपका एनर्जी लेवल बढ़ता है, थोड़ी प्रोटीन की मात्रा अच्छी होती है उसके अंदर, कॉन्स्टिपेशन ना हो इसके लिए कुछ फाइबर होते हैं, उसको बहुत समझदारी से फॉलो करें। सूप ले सकते हैं, पपाया, खीरा आपको बहुत हेल्प करेगा। कच्चा पपीता भी आप ले सकते हैं सब्जी बनाकर, या फिर पका पपीता एक बोल आप डेली खा सकते हैं, जिससे मिल्क प्रोडक्शन और कॉन्स्टिपेशन दोनों में आराम मिलता है, यूट्रस भी हील जल्दी होता है। सिजेरियन डिलीवरी होने का अर्थ ये नहीं है कि आपको अब बिस्तर पे ही रहना है। इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, महिलाएं बहुत ज़्यादा वेट गेन कर लेती हैं और फिर उनको सेहत में बहुत प्रॉब्लम होती है। तीन से चार दिन बाद जब आपकी यूरिन की नली निकाल दी जाती है, उसके बाद से आप हल्का फुल्का अपने रूम में, हॉस्पिटल के कॉरिडोर में और घर में हल्का फुल्का टहलें। दो से तीन बार आप अपने बिस्तर से ज़रूर उठें सुबह से रात तक और थोड़ा सा वॉक करें जितना बॉडी अलाउ कर पाता है। इससे रिकवरी बहुत जल्दी होती है। कहते हैं c-section के बाद खट्टा नहीं खाना चाहिए, मिल्क नहीं लेना चाहिए, दोनों मिथ हैं। खट्टी चीज़ें जिसमें कि विटामिन सी होता है वो घाव को भरने में, जो ऑपरेशन हुआ है उसको हील करने में बहुत हेल्प करता है। प्रेगनेंसी में काफ़ी बेबी फैट हमारे पेट पे जमा हो जाता है, तो अब वक्त आ गया है, डिलीवरी हो चुकी है, अब धीरे धीरे उसको कम करना है। लेकिन सिजेरियन डिलीवरी के एक महीने तक आपको बहुत ज़्यादा कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं करनी है, आप हल्का फुल्का टहलें, चलें। लेकिन तीन महीने बाद, डिलीवरी के तीन महीने बाद जब अंदर के घाव और बाहर का घाव पूरी तरह से भर जाता है, तब आप हल्के फुल्के योगा पोज और छह महीने बाद आप बहुत अच्छे से सारे एक्सरसाइज कर सकती हैं, क्योंकि जितना जल्दी हो इस फैट को लूज कर देना चाहिए, अदरवाइज आपको डिप्रेशन हो सकता है, हार्मोनल इम्बैलेंस हो सकता है और अगली बार अगर आप कंसीव करना चाहें तो आपको बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। अगली महत्वपूर्ण बात है नहाने से रिलेटेड। कई जगह गांवों में आज भी डिलीवरी के बाद महिलाओं को महीने डेढ़ महीने तक नहलाया नहीं जाता है। ये काफ़ी अनहाइजीनिक प्रैक्टिस है और अगर आपके स्टिचेस ठीक हो गए हैं, डॉक्टर ने आपको बताया है कि अब स्टिचेस बिल्कुल ठीक हैं, आपकी वो दवाइयाँ भी पंद्रह बीस दिन बाद लगभग बंद हो चुकी हैं, तो आप आराम से नहा सकती हैं। लेकिन नहाने के बाद इंश्योर करें कि स्टिच एरिया ड्राई रहे, पोंछ लें, सुखा लें, ऑइंटमेंट पाउडर जो भी आपको दिया गया है उसको अप्लाई करें जब जब बताया गया है। लेकिन नहीं नहाना ये बिल्कुल गलत आइडिया है। प्रेग्नेंट थे तब तक सप्लीमेंट ले रहे थे, लेकिन अब मुझे ज़रूरत नहीं है, अब मेरी डिलीवरी हो चुकी है, ये आपका भ्रम है। अब भी आपको ब्रेस्ट फीड कराना है और बहुत सारे सप्लीमेंट चाहिए, iron, calcium, folic acid, B vitamins बहुत अच्छी मात्रा में आपको चाहिए, इसलिए सप्लीमेंट कंटिन्यू रखें। जब तक आप ब्रेस्ट फीड करा रही हैं तब तक सप्लीमेंट कंटिन्यू रखें। तीन साल तक बच्चे का दिमाग का विकास होता है और शुरू के छः महीने जब एक्सक्लूसिव बच्चा ब्रेस्ट फीड पे है तो उसको सारा पोषण माँ से मिलेगा। तो ब्रेस्ट मिल्क की क्वालिटी बढ़ाने के लिए, अपनी हड्डियों का अच्छे से मजबूती इंश्योर करने के लिए आपको सप्लीमेंट लेना चाहिए। तो सप्लीमेंट्स को दवा समझकर इग्नोर ना करें, वो बहुत ज़रूरी है आपके लिए। डिलीवरी के बाद कई महिलाओं को काम करना पड़ता है कुछ दिन बाद, लेकिन अगर आपका सिजेरियन डिलीवरी हुई है तो बच्चे के अलावा कोई भी भारी घड़ा, बाल्टी, कपड़े की बास्केट आपको नहीं उठानी चाहिए। इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। कम से कम तीन महीने तक आपको हैवी ऑब्जेक्ट्स को खिसकाना, खींचना, उठाना नहीं चाहिए। अब बात आती है पर्सनल रिलेशंस की कि अगर मेरी डिलीवरी सिजेरियन हुई है तो क्या हम कॉन्टैक्ट रख सकते हैं? तो कम से कम आठ हफ्ते आपको गैप रखना चाहिए डिलीवरी के बाद, ताकि आपकी शारीरिक स्थिति सामान्य हो सके और उसके बाद आपकी क्या कंडीशन है उसको खुल के डॉक्टर से बात करें और जैसा आपको मार्गदर्शन मिलता है वैसा फॉलो करें, लेकिन कम से कम एट वीक्स का गैप बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगली महत्वपूर्ण बात जो आप में से कई महिलाओं के साथ होता है कि डिलीवरी होने के बाद डिप्रेस्ड कंडीशन हो जाती है, आप हैंडल नहीं कर पाती हैं सारी चीज़ों को, ना अपना शरीर संभल रहा है ना बच्चा संभाल पा रहे हैं, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें हर व्यक्ति के साथ अलग-अलग हो सकती हैं, तो ये स्वाभाविक है। पोस्टपार्टम डिप्रेशन बहुत महिलाओं को होता है और इसको आपको समझ लेना है ताकि ये आपके जीवन को प्रभावित ना करे। इसके लिए आप सप्लीमेंट लें, अपने परिवार के लोगों से बात करें, जो परेशानी है उसकी चर्चा करें, अपने लाइफ पार्टनर से बात करें। साथ ही नींद बहुत अच्छी लें। अगर आप नींद अच्छी नहीं ले पाएंगी तो ये समस्या बढ़ती चली जाएगी। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आज के इस स्पेशल एपिसोड से आपको बहुत मदद मिलेगी। अगर अभी तक भी आपने YouTube Mom को सब्सक्राइब नहीं किया, आप हमसे नहीं जुड़े हैं, तो सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें। Thanks for watching.